जैसे जैसे दिसंबर की सर्दिया तेज हो रही है और पारा नीचे जा रहा है वैसे वैसे सियासी पारा हाई हो रहा है क्यूंकि 4 दिसंबर से संसत का शीत कालीन सत्र चल रहा है तभी से हर दिन सदन में सरकार द्वारा पेश किये जा रहे विध्यकों पर सत्ता पक्ष और विपक्ष के सांसदों के बीच दोरदार चर्चा चल रही है संसत के दोनों सदनों लोकसभा और राजसभा में हो रही इन चर्चाओं के बीच सियासी घमासान भी देखने को मिल रहा है जिसके चलते संसदों को निलंबित भी किया जा रहा है संसत के इस शीतकालीन सत्र में अब तक लोकसभा से 14 सांसदों को निलंबित किया जा चुका है निलंबित हुए इन सांसदों में वी के श्री कांतम, श्री बेनी बहन, पियार नटराजन, मोहम्मद जावेद, कनी मोजी, के सुब्रमन्यम, एस आर प्रतिभान, मणिकम टैगोर, एस वैंकटेशन, टियन प्रतापन, हिबी इडन, एस जोती मनी, राम्या हरिदास और डीन कोस शामिल है. आपको बता दें कि इन विपक्षी सांसदों को लोकसभासदन में अन्ने अंत्रित आज़ेंगे, के लिए निलंबित किया गया है, और ये सभी 14 विपक्षी सांसदों, लोकसभासदों से पूरे शीत कालीन सत्र के लिए निलंबित किया जा चुके है.